श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज शनिवार का दिन है और आज शनिवार की शाम मात्र मुख्य द्वार पर आप सभी को यह एक चीज़ जला देनी है। आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी। नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है आज एक बार फिर से हमारे इस वीडियो में। दर्शकों, आज हम आप सभी को शनिवार का एक दिव्य एवं अचूक उपाय पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताया हुआ बताने जा रहे हैं और ये जो उपाय है वाकई में ये उपाय बड़ा ही कारगरी है। इस उपाय को किस प्रकार से और किस तरह से करना है वह संपूर्ण जानकारी आप सभी दर्शकों को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दीजिएगा। अगर हो सके तो अपने मित्र बंधुओं तक इस छोटी सी जानकारी को, इस छोटे से उपाय को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस छोटी सी वीडियो का लाभ प्राप्त हो सके। तो दर्शकों, आज शनिवार का दिन है और जैसा कि आप सभी को पता है शनिवार का जो दिन होता है इसका काफ़ी महत्व माना जाता है, क्योंकि शनिवार के दिन भगवान शनिदेव की पूजा एवं आराधना और उनके कई प्रकार के विशेष उपाय करने का काफ़ी विशेष महत्व माना जाता है। ऐसे में दर्शकों, आज आप सभी को मुख्य द्वार पर रात्रि के समय घर की सुख समृद्धि के लिए और इस उपाय को करना है। ये उपाय वाकई में कारगरी है। दोस्तों, आज की शाम आपको इस उपाय को किस प्रकार से करना है संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में बताएंगे, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दीजिएगा। हो सके तो अपने मित्र बंधुओं तक इस छोटी सी वीडियो को, छोटी सी जानकारी को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके। तो दर्शकों, आप सभी को इस उपाय के लिए सबसे पहले तो आठ काली मिर्चों की ज़रूरत होगी, साथ ही आपको एक तेज पत्ता चाहिए और एक कपूर चाहिए। दोस्तों, ये तीनों ही चीज़ें ऐसी हैं जिनका टोनो टोटकों में, उपायों में काफ़ी महत्व होता है और नेगेटिव एनर्जी को ये तीनों ही चीज़ दूर करती हैं। तो ऐसे में आप लोगों को सूखा तेज पत्ता लाना है और आठ काली मिर्च लेनी है, एक कपूर लेनी है। कपूर को आप लोगों को किसी भी सिक्के के ऊपर रखकर अपने घर के मुख्य द्वार पर रखकर जला देना है और फिर आप लोगों को उसके ऊपर उस तेज पत्ते को रखना है। उसके बाद में वो जो आठ काली मिर्च है उन्हें एक एक कर कर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए आपके जीवन में जो भी दुर्बल स्थिति आ रही हैं उन्हें बोलते हुए एक एक करके डाल देना है। दोस्तों, कहा जाता है कि फिर उसके सामने बैठकर अगर एक डेढ़ लाख बार या फिर एक सौ आठ बार सम शनिचराय नमः इस मंत्र का जप किया जाए तो मान्यता है कि जीवन के तमाम कष्टों से छुटकारा मिलता है, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो इस उपाय को आप भी जरूर कीजिएगा, पूर्ण विश्वास के साथ कीजिएगा, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी का वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।